दोस्तों कैसे हैं आप रोच 26 मार्च 2022 के डेनी लीज अनलेसिस करेंट डिसकेशन में आपका स्वागत है कौन कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज है तो काला नमक के कल्टिवेशन से रिलेटेड एक न्यूज है इसको देखेंगे चाइना और सोलोमन आइलेंड एक ड्राफ्ट सिक्रेट सिक्यूर्टी पैक्ट साइन कर रहे है अउस्टेलिया अगर ये है इधर न्यूजी लैंड है तो यहां कहीं पर सोलोमन आइलेंड है ये Solomon Island Australia के उपर बहुत अब तक depend करता है लेकिन recently एक secret document निकल का है जिसके चलते ये बोला जा रहा है कि चाइना अपने naval assets को, military assets को Solomon Islands पे place कर सकता है अब इसके चलते एक concern, एक alarm उठके आया है और ये alarm obvious सी बात है Australia के उपर उठके आगा नेबर हुड पीसफुल नहीं रह सकता लेकिन Australia बिल्कुल पीसफुल लाट के बीच में है अब Australia नर्वस हो जाएगा अगर जैना यसी powers अपने naval assets को आसपास की countries में place हो रहे हैं तो इस news को समझने कोशिश करेंगे इंडिया TV report 2022 के बारे में कल कुछ facts देखेंगे इंडिया ने बोलाए कि चुकि भाई domestic purposes के लिए sugar की कमी पढ़ सकती है इसलिए हम देश के बाहर केवल 8 million tons sugar export करेंगे इसको देखेंगे IPS में लोग join कर सके हैं disabled लोग join कर सके हैं इसकी provisional permission दिये Supreme Court ने मतब provisionally apply कर सकते हैं इस ने उसको समझेंगे इंडिया ने चाइना को साफ साफ बोल दिया कि जब तक border areas में peace नहीं होगा जब तक ties normalize नहीं होगे और finally EU और US ने European Union और United States ने याँप एक agreement sign किया कि रशिया की energy के उपर हम dependent नहीं होगे हम अपना खुद का हिसाब बनाएंगे अब कैसे हिसाब बनाएंगे उसको देखते हैं word of the day देख लेते हैं below below मतलब समझ लीजे belowing, below जैसे for example अब बड़े-बड़े clouds हैं और वो clouds हवा में तैर रहे हैं और एक जग से दुशे जगा move कर रहे हैं तो इसको कहते हो below माली जै किसी girl ने कोई dress पहन रखी हावा चल रही है तो overall जो dress है वो इधर उधर बहर ही इसको आप कहते हो below मतलब air की वज़े से force लगने की वज़े से कोई चीज मूव कर रही है तो इसको आप कह सकते हो below जैसे sentence में smoke below'd from the chimney's तो चिम्मिनी से जो smoke है वो बहर की तरफ निकल रही है तो इसको बोलते हो आप below आगे बने से बहले वीडियो पे like बटन दोस्तों चैनल को share सब्सक्राइब कर लिजे इस्टराम पे follow कर लिजे टेलीग्राम ग्रूप जोएन कर लिजे हम Chinese Foreign Minister Wangi को दिली में ये बताया कि भाई इंडिया और चैना के ties तब तक normalize नहीं कर सकते जब तक LACP situation सौट आउट नहीं होती है एक broad और substantive agenda पे बात चीत हुई है टॉक्स open और candidate थे External Affairs Minister ने national sentiment को बता दिया चैना को चैना से बोला है जब तक frictions और tensions continue रहते हैं जो तुमने अपरायल 2020 में deployments की हैं जब तक वो रहेंगी तब तक relation नॉर्मलाइज यहां पे नहीं होने वाले हैं Around 1,00,000 इंडियन और Chinese soldiers एक दूसरे को face करके खड़े हुए और जब इतने बड़े amount of troops एक दूसरे को face करके border पे खड़े रहे तो एक चीज तो clear है कि situation नॉर्मल नहीं है It is abnormal हाला कि यहां पर यह भी बोला गया कि 15 rounds of commander level talk 8 rounds of special working mechanism and consultation and coordination हो चुका है चीज़ें कुछ जगों पे sort out हुई हैं और कुछ जगों पे sort out होनी बागी है China क्या कह रहा है कि तीन point approach रखिये long term vision रखिये development and opportunity को देखो multi-lateral issues पे बात करो तो इस तरीके की बोल बच्चन बाद China कर रहा है border issue पर से ध्यान मटकाने की कोशिश कर रहा है China ने आप ये भी बोला है कि China India plus initiatives को चालू करते हैं जिसके चलते South Asia में India China मिल के joint projects को execute करेंगे इसके ओपर बात तब हुई थी जब Modi जी वहान गए थे और जी जिंक पिंग से मिले थे China ने बोला कि हम unipolar Asia नहीं चाहते हम India के role को recognize करते हैं चाहिना इस बात को जानता है कि unipolar Asia हो भी नहीं सकता जब तक इंडिया ऐसी power बगल में है China की अकेले बादशाहत नहीं चल सकती no doubt उनका trade में military power में एक upper hand है but वो upper hand इतना नहीं है कि वो इंडिया को पूरी तरीके से side step कर दे उसके बाद क्या बताया जा रहा है कि border issue should be put in its proper place in bilateral relationship मतलब China ये बोल रहा है कि border issues को side में रखो बादचीद उसके ओपर होती रहेगी और बागी overall development bilateral relationship को होना चाहिए उस पर फरक नहीं आना चाहिए तो ये तो बड़ी अजीब सी बात है चुकि यही China जब USA के साथ engage करता है तो China USA से बोलता है कि Taiwan के issue पर मत बोलो Taiwan के issue को side रख दो ठीक है जब तक तुम Taiwan के issue पर बखवास करोगे तब तक normal relation नहीं रख सकते है ये China USA को बोलता है और जब बात होती ही China के इंडिया से तब China इंडिया से बोलता है जब तक immediate issues को आप resolve नहीं करते और विसी बात है कोई भी bilateral visit हमारे head of state दोरा चाइना में नहीं होगी multi-lateral visit होना भी मुश्किल ही लग रहा है अब इस साल BRICS की chairmanship है चाइना के पास और overall चाइना में summit होगा वहाँ पे सारे leaders को जाना होगा तो मुदी जी को भी जाना होगा लेकिन मुदी जी जाएंगे नहीं जाएंगे इस बात पर अभी कोई clarity कोई statement भारा सरकार की तरफ से नहीं आया है इंडिया G20 और शांगाई corporation organization को host करेगा 2023 में तो उस समय पे चाइना से जो representatives से आएंगे तो बैसिकली यहाँ पे वहांगे इंडिया से बोल रहे हैं कि बहुत सारे international summits होने चाहिए होने वाले हैं उन summits में इंडिया चाइना की common position नज़र आएगी तो by later strong नज़र आएंगे border issue को ignore करो लेकिन ignore करने के लिए इंडिया यहाँ पे तयार है नहीं देखे जो strategic gains चाइना करना चाहता था वो वो कर चुका है अब इन strategic gains के बात की वो story आगे बढ़ाना चाहता है वहाँ पे बैक ट्रेक करना नहीं चाहता और इंडिया यहीं चाहता है कि यह बैक ट्रेक हो जाए नहीं तो इंडिया के लिए बहुत humiliating बात होगी यहाँ पे लेट सी आगे क्या निकल के आता है जी इस पेपर टू इंडिया और नेबरहूट रिलेशन्स में नीज़ आपो काम आएगी नेक्स नीज़ यू अनौन्स न्यू पार्टनर्शिप टू अंडरकट रशीन एनरजी तो बहिए उनाटर स्टेट्स और यूरोपेन उनने पच्चिस मार्च को एनौन्स किया है कि एक नई पार्टनर्शिप हम चालू करेंगे यूरोपेन उननन की जो डिपेंडन्स है रशीया की एनरजी के उपर इसको कम करने की बात की जा रही है जिसके तो हम रशीया को आईसूलेट कर सके ये कम कैसे करेंगे तो यूएस प्रेजिट जो बाइडन ये बोल रहे है कि भाई हम और गैस और एनरजी एक्सपोर्ट करेंगे किसको यूरोपेन उनन को यूएस प्रेजिट जो बाइडन ने साफसा बोला है कि जो रशीया का प्रेजिट है व्लादेमिर पुतिन ये अपने एनरजी एक्सपोर्ट के दम पे यूरोपेन उनन के ओपर धाग जमाते है और इससे जो पैसा कमाता है रशीया उससे वो अपनी वार मशीन चलाता है तो मिस्टर बाइडन ने बोला कि हम यूरोपेन उनन के साथ पार्टनरशिप के लिए तयार है हम जितना जादा हो सकेगा एनरजी एक्सपोर्ट करेंगी यूरोपेन उनन को ताकि यूरोपेन उनन की डिपेंडनेस रशीया के ओपर कमो अब यहाँ पे दो-तीन इशूज निकल के आते हैं अपने नाच्रल गैस एक्सपोर्ट को बहुत अधत तक हटा चुका है मतलब अलरड़ी यूएस एक बड़ी कॉइंटिटी में नाच्रल गैस के एक्सपोर्ट लिक्जूफ़ाइड नाच्रल गैस के एक्सपोर्ट यूरोप में कर रहा है अभी के लिए प्लान ये बड़ाएगा है कि इस साल नॉर्मल से 15 बिलियन क्यूबिक मीटर से हम जादा एक्सपोर्ट करेंगे एसा यूएस का बोलना है ठीक है तो जितने भी यूएस और उसके अलॉइस हैं वो यूरोप को ज़्यादा नैच्रल गैस एक्सपोर्ट करेंगे ताकि रशिया से यहाँ पे कम मंगानी पड़ जाए लेकिन इन एनी केस कितनी भी ज़्यादा कर ले प्रेजेंट कैपेसिट तो जोयूएस जो इनर्जी एक्स्पोर्ट जाएंगे तो यूरोप वो महंगे होंगे यहाँ पे और अलडी रशिया यूरोप के बीच में एक बहुत लेकर नंनी एनर्जी इंपोर्ट का रशिया तो यूरोप गैस पाइप्लाइज बिची हुई है उन गैस यूएस पूरी तरीके से रशिया को replace कर सकता है when it comes to energy export यह क्या पाना यहाँ पर थोड़ा मुश्किल है यूएस किस हद तक जोर लगाता है दूसरी कंट्री से energy यूरोप पहुचाने में जर्मनी और फ्रांस किस हद तक यूएस की इस request को entertain करते हैं रशिया के उपर sanctions लगाते हैं यह सब आगे आने अलसे में पता चलिएगा जीएस paper 2 में चीज़ आपको कावाएगी फिर अगली नियूजर Supreme Court allows people with disabilities to opt for IPS provisionally देखे जो physical challenge candidates है आपको पता होना चाहिए कि Indian Police Services में Railway Protection Force में दिल्ली अंडमान और निकोबार आइलेंड पुलिस अलसे में दैनिप्स में Physically challenge लोग join नहीं कर सकते तो इस बात को लेकि एक disabled right organization है उसने Supreme Court में case डालाएगी भई हमारे देश के elite police forces में आप disabled people को क्यों नहीं आने दे रहो Supreme Court में case spending है ठीक है बहुत सरे लोग बोलेंगे कि सर अब IPS में भी तो थोई नडिसेबिल लोग आ सकते हैं तो देखे अब disability अलग अलग प्रकार की होती है हर प्रकार के disabled लोग IPS जैसी forces में काम ना कर सकें ऐसा जरूरी नहीं है वो case by case हमें decide करना चाहिए तो अभी के लिए Supreme Court में case spending है ठीक है भाई तो अब UPSC के notification निकल चुका है last date निकल चुकी है किस फर्वरी को तो Supreme Court का decision तो आया नहीं तो यहाँ पे कुछ petitioners ने Supreme Court से बोला कि सर इस साल जो exam दिया जा रहा है उसमें आप IPS candidates को provisionally मतलब इस साल जो disabled candidates है उनको provisionally IPS के लिए आप compete करने दो हर साल क्या होता है कि जो disabled वच्चे हैं वो IPS के लिए compete नहीं कर पाते रेलवे protection force के लिए compete नहीं कर पाते दानिप्स के लिए compete नहीं कर पाते Supreme Court में case डाल दिया अब Supreme Court का case result अभी आया नहीं तो जब तक Supreme Court के case का result नहीं आ जाता तब तक provisionally apply करने दो इनको apply करने दो बाद में Supreme Court के decision के subject में यहाँ पे decide कर लेंगी कि हाँ इनको IPS मिलेगा या नहीं मिलेगा या उसके बाद की कोई post मिलेगी तो यहाँ पे यह news है मतलब Supreme Court में case spending है जो disabled persons हैं वो किस हब तक IPS join कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं Supreme Court over the course of time decide करेगा तब तक Supreme Court ने permission दे दी कि disabled लोग IPS के लिए provisionally apply कर सकते हैं एक बात दूसरी बात यहाँ पे जो लोग COVID-19 मेंस के exam में COVID-19 की वज़े से effect हुए थे वो यहाँ पे एक extra attempt की demand कर रहे हैं लेकिन केंदर की सरकार ने और UPSC ने यहाँ पे inform किया कि देखिए हमें एक extra attempt नहीं दे सकते हैं अगर हम किसी भी reason की वज़े से एक extra attempt देंगे तो ऐसे बहुत से parallel issues चल रहे हैं demand एक extra civil services में attempt की बहुत सदा बढ़ जाएगी जो की नहीं हो सकता अभी के लिए civil services dimension की एज 21-32 साल है general category की candidate के लिए कुछ relaxation से reserved category candidates के लिए 6 attempts मिलते है general category candidate को कुछ relaxation से reserved category लिए यही norm यहाँ पे रहने वाला है यह जो बोल रहे हैं कि भाई नहीं आप एक extra attempt दे दो ठीक है इस तरीके की demands को हम entertain नहीं करना चाहते हैं clear cut यहाँ पे UPSC की तरफ से भी clarification आ रहा है और केंद सरकार की तरफ से भी clarification आ रहा है दिस्टिक्स में काला नमक राइस उगाया जाता है काला नमक राइस नॉर्मल राइस से अलग है एक scented rice variety और market में ज़्यादा दाम पे बिगता है तो उत्तर प्रदेश में one district one product के अंदर काला नमक राइस के कल्टिवेशन को प्रमोट किया है और recently उत्तर प्रदेश की सरकार ने 12 करून रुपे बे अलोकेट की है काला नमक राइस के लिए यहाँ भी basically इस article में इस news में मैं आपको यहीं बता रहा हूँ कि काला नमक राइस को प्रमोट करने के लिए क्या क्या steps लिए तो डियोपी में इसको उत्तर प्रदेश की सरकार ने प्रमोट किया 12 करून रुपे लोकेट किया फिर अपेड़ा इसने बहुत से इनिशेटिव्स लिए काला नमक राइस के एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए जैसे फार्मस और स्टेक होल्डर्स की capacity building करना agri export farming, काला नमक महत्सोग organize करवाना, farmer producers organizations के साथ coordinate करना बाहर की countrys में, foreign countries में काला नमक की variety को market करना ताकि लोगों को वो पसंदा और उसके import orders place करें foreign countries में फिर बहुत सारे research institute भी हाँप involved है इंडिन council of agriculture research, फिर इंडिन institute of rice research हैदराबाद, नैशनल rice research institute कटक Indian Agriculture Rice Institute, New Delhi ये सब कही न कहीं काला नमक राइस के उपर research and development कर रहे हैं उत्तरफदेश की सरकार के साथ मिलके ताकि काला नमक राइस की variety को और efficient किया जा सके और उसकी yield बढ़ाई जा सके और उसको international markets में और domestic markets में बेचा जा सके उसकी productivity बढ़ाई जा सके उसका nutrient load बढ़ाई जा सके अगर देखा जाए तो National Food Security Mission Rice जो चला रही है के इंदर की सरकार 193 districts for 24 states में इसके अंदर भी काला नमक राइस के प्रोग्राम को एक push किया जा सकता है उत्तरफदेश की 21 district में चल रहा है NFSM Rice Program National Food Security Mission Rice Program और चुकि यह rice के लिए है तो हर प्रकार का rice paddies में involved हो जाएगा काला नमक राइस भी यहाँ पे involved हो जाएगा तो NFSM के अंदर state governments को assistance दी जाती है कैसे हाइल्डिंग variety की seeds को गाया जाए cropping system कैसा किया जाए कौन कों सी farm machinery's को इस्तिमाल करना है nutrient और pest management कैसे करना है processing और post harvest कैसे करना है यह सब कुछ का assistant केंद सरकार की तलफ से और राज की सरकार की तलफ से under NFSM दिया जाता है फिर भाई काला नमक राइस का cultivation राजी की सरकार है एक और scheme के अंदर कर सकती है और वो है के अंदर state level sanctioning committee बना के chief secretary of the state individual plans को implement कर सकता है जिसके थ्रू काला नमक राइस की cultivation को state में बढ़ाया जा सके तो इतने तरीके हैं काला नमक राइस की cultivation को production को yield को इंडिया में बढ़ाने के लिए GSP3 marketing of agriculture products में news काम आएगी अगली news है इंडिया टीबी रिपोर्ट इसके बारे मैंने कल भी आपको बता दिया था 2021 में टीबी पेशेंट्स 19% बढ़े हैं टीबी पेशेंट नोटिविकेशन मतलब officially कितने पेशेंट्स को नोटिफाई किया गया है कि हाँ उनको टीबी हुआ है और overall उनको इस चीज़ का थोड़ा बहुत इलाज मिला है तो 2021 में 19,333,381 लोग को टीबी हुआ है 2020 में हुआ तो 16,8,161 ये कौन बोलता है टीबी रिपोर्ट 2022 बोलती है फिर क्या बताया जा रहा है कि हर प्रकार की टीबी की चलते हैं आप बोलो कि सर रहर प्रकार की टीबी का मतलब क्या है तो एक होती ही pulmonary tuberculosis जो की आपके lungs को impact होती है और एक होती है बाकी form of tuberculosis जो की बहुत सारे और आपके body के organs को impact कर सकती है लेकिन जो सबसे खतरनाक टीबी होती है और जो सबसे common TB होती है वो होती pulmonary tuberculosis ठीके न बीस के बीच में 11 प्रतिशत बढ़ी है, टोटल नंबर अफ एस्टिमेटेड टीबी रिलेटेड डेट्स दोहजार बीस में थी 4,93,000, जो कि 2019 से 13 प्रतिशत जादा है, ठीक है न, 2019 में टीबी रिलेटेड केसिस 11 प्रतिशत बढ़े हैं, तो अब आप टीबी रिलेटेड केस के रिस्पेक्ट में देख सकते हो कि काफी एच्छी इंफॉर्मिशन आप दी गई है 2020 में जो TB related cases हैं वो 38% कम हुए है अब 2020 में क्यों कम हुए थे इसको आपको पता ही है देखो जनवरी फर्वरी में COVID आया नहीं था मार्च अपरेल के बाद से आप देखो कि COVID ही COVID पे ध्यान चला गया तो बाकी दिमारियों की तरफ ध्यान गया ही नहीं बहुत सारे तो TB के लोग ऐसे होंगे जिनको COVID हो गया वो मर गये और वो COVID deaths में दिखे होंगे हो सकता TB report भी ना हुई हो कोल मिलाके 2020 में COVID pandemic के चलते TB notification, TB reporting इन सब चीजों के उपर impact आया TB नाम की बीमारी और खतरनाक तब हो जाती है चब individual, malnutrition, HIV, diabetes, alcohol, tobacco, smacking जिसी प्रॉब्लम से गुजर रहा हो 2020 में जितने भी notified patients थे, जिनको treatment मिला TB का, 83% बच गये, लेकिन 4% यहाँ पर survive नहीं कर पाए, यह चले गए, दुनिया चोड़ के जितने भी लोग TB सी सफर करते हैं, उसमें 61% males हैं और 39% females हैं, total pediatric category में आते हैं 6%, मतलब अगर 100 लोग को TB हुआ है तो 6 उसमें बच्चे होंगे ओके, 2021 की बात की जाए तो 2021 में इंडिया में TB पर 1,00,000 population 312 था, दिल्ली में पर 1,00,000 population 747 था, गुजरात में पर 1,00,000 population 137 था, 137 वहीं पर 2020 की बात करो तो पर 1,00,000 population 188 था, ओल इंडिया, ठीक है अब समझे, 2020 में पर 1,00,000 population और इंडिया 188 और 2021 में 312 यह फर्क क्यों है, फर्क इसलिए है, जो कि 2020 में COVID-19 के पैंडियमे के चलते, TB पे उपर उतना ध्यान गया नहीं, पब्लिक हेल्थ का, हो सकता है TB केसिस की रिपोर्टिंग कम हुई हो, इसलिए नंबर कम दिख रहा है जी एस बेबर टू, हेल्थ में निउस आपको काम आईगी, फिर इंडिया नहीं पर डिसाइज किया है कि 8 मिलियन टंसी हम एक्सपोर्ट करेंगे शुगर एक्सपोर्ट, पहली बार 6 साल में, डॉमेस्टिक प्राइसिस को कंटेन करने के लिए और डॉमेस्टिक डिमांड क को मीट करने के लिए भारत सरकार ने प्लान किया है कि शुगर का एक्सपोर्ट इंडिया से केवल 8 मिलियन टंस होगा, असल में दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है शुगर का ब्राजील, ब्राजील के शुगर एक्सपोर्ट हो गए हैं कम, प्लस दुनिया भर में यह सब sugar exporter के लिए पैसा कमाने का समय है है यह बहुत दुख की बात है कि 오른РЕटि हैं फ्रीकेज़ कि शभरिकी बाते हैं दूर्डी करेंग म मार्च दर पर 4 1 अब आपरेल तक 7群 मिल्यों टन का कॉन्ट्राइक्ट साइन हो चुका है। इंडिया से उसके बाद टेखनिकली शुगर नहीं एक्सपोर्ट हो पाएगा चुकि सरकार की जो टाइम लाइन है शुगर एक्सपोर्ट की वो खतम हो जाえगी अब सरकार ऐसा क्यों कर रही ही? सरकार ऐसा इसलिए कर रही है चुकि पहले हमारी नां कट चुक ये हम लोगों ने जल्दी जल्दी में record शुगर एक्सपोर्ट कर दिये बाद में पता चला domestic market में शुगर नहीं बचा फिर महेंगे में इसको import कर रहे हैं तो दुनिया हम प्यास रही थी कि देखो जल्दी जल्दी में export कर दिये आप खुद के खाने के लिए चीनी नहीं बचिये तो import कर रहे हैं तो इस प्रकार की situation दुबारा ना आ जाये इसलिए सरकार ने पहले ही बोल दिया है maximum 8 million tons का export जो कि domestic market में शुगर की डिमांड आएगी तब हमारे पास शुगर बचेगा नहीं फिर हमको import करना पड़ेगा फिर हमाई पूरी दुनिया में फिर से खुल ली उड़ेगी देखा जाये तो 1 October 2021 को हमारे पास 6.8 million tons का sugar stock था जो कि आप कह सकते हो पिछले 5 सालों में सबसे कम था 6.8 million tons आपको सुनने में ज़्यादा लग रहा है लेकिन देश की आबादी बहुत बड़ी 130-150 क्रोन का देश है हमारा तो यहाँ पे शुगर की consumption तगड़ी है तो ऐसे समय पे domestic requirement के लिए भी शुगर बचनी चाहिए GS paper 2 और GS paper 3 में नियूस का हुआईगी फिर चाइना और Solomon Island ने मिलके एक draft secret security pact sign किया यह एक leak document यहाँ पे release हुआ है जिसमें पता चला है कि चाइना और Solomon Island एक security agreement sign कर रहे है जिसके चलते हैं Chinese troops और Neville Warships यह deploy हो सकते हैं Solomon Island में Solomon Island कहाँ है तो यह आपको नक्षा दिख रहा Australia का उपर ओशियाना है इधर New Zealand दिख रहा है आपको और यहाँ पे है आपका Solomon Island च्छै आइलेंड से ही है ठीक है छोटी सी country है च्छै स्मॉल आइलेंड से capitalist की हुनायरा जो largest island उसका नाम है गुआदल कैनाल प्राइम मिनिस्टर है इसके माना से सोगावारे और गवर्नर जनरल है सर डेविड वनागी अब चुकि Solomon Island ऑस्ट्रेलिया के बहुत पास है तो ऑस्ट्रेलिया से Solomon Island को बहुत मदद मिलती है लेकिन प्राब्लम यहाँ पर यह है कि अब एक सीक्रेट document के थो यह पता चलता है कि शायद चाइनीज नेवी और नेवल assets और इनकी armed forces कुछ हट तक Solomon Island पे डिप्लॉय हो सकती है ठीक है अच्छा यह agreement सीक्रेट रखा गया इसका एक ड्राफ्ट रिलीज हो गया ठीक है और इस ड्राफ्ट को ऑस्ट्रिलन government ने बोलाए कि यह legitimate है मतलब इसको Solomon Island की सरकार ने issue किया Solomon Island से जब पूछा गया तो उन्होंने बोला गया कि भाई देखिए पूछ फर्जी लॉजिक है यह जो इलाका है ना Solomon Island के आस पास का यह one of the most peaceful इलाका है चाइना से ठीक ठाक दूर है औस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड को बेलेजेनर कंट्रीज है नहीं जो किसी को बिलूई करें बहुत आराम से Solomon Island पर लोग रह सकते हैं कोई टेंशन नहीं है ठीक है ना पाकिस्तान इराग इस टाइबी कंट्री से पता नहीं अजारों किलिमेटर दूर है उसके बावजी दिनको चाइना का नेवल एसेट्स चाहिए सिक्योर्टी के लिए तो यह सब फरजी बाते है चाइना अपने नेव आइलेंड का मोस्ट पाबली चाहिना इस पोजिशन को रिप्लेस कर लेगा लेकिन दिस नॉट अगूड न्यूस फॉर बोथ ऑस्टेलिया और न्यूजी लेंड की चाहिना की नेवी उनके इतने जादा पास पहुँच रही है ऐसा यह भी सुनने माया है कि सुलोमन आइले अपने डॉमेस्टिक लाइनफोर्समेंट के लिए चाहिना की आर्म पुलिस, पुलिस, मिलिट्री, परस्नल आर्म फोर्सेस की मदद मांगी है किस प्रकार से मदद मांगी है ट्रेनिंग के लिए मांगी है यह चाहिना की ही मिलिट्री को आपर डिप्लॉय करने की बात कर र Have a great day.